का रुख करता हूं। swami dipankar, सवाल पहला आपसे, इस फैसले का इंतजार आप दशकों से कर रहे हैं, क्या आपको लगता है जो भी फैसला आएगा वो आपको भी स्वीकार होगा?
अमीश भाई, मैं ही नहीं, मेरे गुरु जिनकी उम्र 106 साल है, वो आश्रम में चल नहीं पाते, व्हीलचेयर पर बैठ करके बाहर निकलते हैं, वो मुझसे ज़्यादा इसका इंतज़ार कर रहे हैं। और जब वो चल नहीं पाए तब हमसे बोले, जा दीपांकर मेरी जगह जाकर तू बोलना, मैं नहीं बोल पाता तो क्या तू तो बोल पाएगा, बोलना। और जब ram lala टेंट से अपने भव्य मंदिर में विराजे तब यह सोचना कि मेरे से कुछ हुआ, उससे पहले सोचना नहीं, निरंतर चलते रहना। तो रही बात जहां तक फैसले के स्वीकार्य की, मुझे निसंदेह हृदय से स्वीकार होगा, अब से पहले भी करता आया हूं, आगे भी स्वीकार करूंगा। मगर मैं एक बड़ी बात और यक्ष प्रश्न कहना चाहता हूं जो मेरे मन में था, भाव था, कल रात को सोच रहा था, इतनी 100 वर्षों की चर्चा को हम आज हमें क्यों कहना पड़ रहा है कि आपको स्वीकार होगा, आपको होगा, शांति बनाए रखिए, ये कहना क्यों पड़ रहा है? इस पर दो, दो शब्द कह रहा हूं मात्र कि प्यार मोहब्बत ही करनी थी तो अदालत में जाना जरूरी था, प्यार मोहब्बत ही करनी थी तो अदालत में जाना जरूरी था, 100 करोड़ लोगों के आराध्य को क्या टेंट में बिठाना जरूरी था?
जी सर, 60 सेकंड हो गए।
मैं, मैं बात कंप्लीट कर लूं, मैं चले।
ये कानून है हमारे कार्यक्रम का कि शुरुआत में हम 60-60 सेकंड देते हैं, फिर उसके बाद हम बहस को ओपन करते हैं। रशीदी साहब।
मैं चार पंक्ति पढ़ता हूँ। जो इस देश की सभ्यता है, कल्चर है, जो इस देश का भाव है, वो हमें जानना बहुत ज़रूरी है। अजानों से सुबह होती है यहाँ, आरती से होती है शाम। अजानों से सुबह होती है यहाँ, आरती से होती है शाम। कोई खुसरू को गाता है, कोई गाए मीरा के शाम। कोई खुसरू को गाता है, कोई गाए मीरा के शाम। जहाँ हो देश का झंडा हरा और केसरिया रंग का, जहाँ हो देश का झंडा हरा और केसरिया रंग का, उसे दुनिया में कहते हैं हमारा प्यारा हिंदुस्तान। और मैं चाहता हूँ कि हमारे इस देश की शान यूं ही बनी रहे। कुछ लोगों ने जो हिंदू मुसलमान को बांटने का काम किया है, आज की ये जनरेशन, मुझे पूरी उम्मीद है कि उन लोगों को आईना दिखाएगी और इस देश का जो सभ्यता, इस देश के जो का जो कल्चर है वो टूटने नहीं पाएगा। हमारा प्यार जो का तो बना रहेगा।
जी महंत जी, मैं आपके पास आता हूं।
देखिए, हम तो 1528 से लेकर आज तक हम और हमारे पूर्वज टकटकी लगाए बैठे हैं कब हमारे आराध्य भगवान कौशल्यानंदन श्री राम बाल स्वरूप में जहां प्रागट्य हुआ, जहां भगवान का जन्मस्थान है, उस स्थान पर विराजमान तो हैं, पर वो राजाधिराज हैं, <clears throat> चक्रवर्ती नरेश हैं, भगवान जिस भव्यता के मंदिर में रहना चाहिए, कहीं ना कहीं हमारे अंदर एक टेस है कि भगवान तुरंत भव्य मंदिर में विराजमान हो। ये ठीक है, हम यदि कानून नहीं मानते बंधु तो बहुत पहले मंदिर का निर्माण हो गया होता। ये देश के संविधान में, यहाँ की कानून में हमें पूरा विश्वास है और ये भी विश्वास है कि भगवान श्री राम का भव्य मंदिर का निर्माण होगा और भगवान ने चाहा तो अगली वर्ष राम नवमी पर हम भव्य आरती कर सकेंगे भगवान भगवान श्री राम की। ऐसी हम कामना करते हैं और भगवान से प्रार्थना भी करते हैं कि बहुत हो गया, अब बस भव्य मंदिर का निर्माण हो जाए।
जी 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 जी।
जय श्री राम।
अब मैं शोएब जमाई का रुख करता हूं। शोएब जमाई, ये फैसले की घड़ी है और ये इम्तिहान की भी घड़ी है।
बिल्कुल, देखिए इकबाल अंसारी ने क्या कहा कि अगर मुसलमानों के हक में फैसला आए या विपक्ष में फैसला आए, <coughs> हम सुप्रीम कोर्ट के फैसले का सम्मान करेंगे और सबको करना चाहिए। अमित शाह जी ने क्या कहा कि जो भी फैसला आएगा दोनों पक्षों को उसको मानना चाहिए, चाहे वक्त पक्ष में आए या विपक्ष में आए। लेकिन भागवत जी ने क्या कहा, उन्होंने ये बात नहीं कही कि हम मानेंगे चाहे जो, उन्होंने कहा बनेगा तो वहीं, यानी इसी से प्रॉब्लम है। यानी आप कैसे तय करते हैं, सुप्रीम कोर्ट तय करेगा ना कि क्या होगा। आप नहीं कह सकते कि यही होगा जो हम चाहते हैं, इसको कहते हैं जबरदस्ती। यहाँ पे प्रॉब्लम होती है। दूसरी बात अमीश जी, मैं Ayodhya में था, आप जानते हैं, दो दो दफ़ा होकर के आया हूँ। मैंने खुद निर्मोही अखाड़ा के जो सरपंच हैं राजा रामचंद्र जी, उनसे पूछा, जब बातों बातों में उन्होंने कहा कि शोएब जी अगर बाहरी लोग, यानी वीएचपी का नाम उन्होंने लिया कि अगर ये हमारा मुद्दा हाईजेक नहीं करते कर रहे होते तो आज से 25 साल पहले ही हम ये जो है सारा मामला सुलझा लिए होते। Ayodhya के लोगों से मैंने पूछा कि क्या आपको अफसोस होता है जो 6 दिसंबर दो उन्नीस सौ बिरानवे को, उन्होंने कहा हाँ होता है, ऐसा नहीं होना चाहिए था।
आप दो दिन में सारा सर्वे भी करके लौट आए, बड़ा दिलचस्प है ये। आप दो दिन में सारा सर्वे करके भी लौट आए कि ये पूरा मंदिर बन जाता तो फिर एक सुप्रीम कोर्ट ने, किसी और ने नहीं, ऑनरेबल सुप्रीम कोर्ट ने, केहर साहब ने बोला था अगर मुझे जरूरत पड़े तो मैं खुद उतर के आऊंगा और इसमें मध्यस्थता कराऊंगा, तो तब मध्यस्थता क्यों नहीं हुई, ये भी इसमें भी विचार करना चाहिए। अब मैं अब नीचे अवस्थी का रुख करता हूं क्योंकि आपने अटैक सीधा rss पे कराया। <coughs> 60 सेकंड अवस्थी जी, rss को भी फैसला कबूल होगा जो होगा?
अमीश जी, अमी, बिल्कुल बिल्कुल, अगर नहीं होता तो जैसा कि महामंडलेश्वर ने कहा कि अब तक बना चुके होते, अगर कानून के खिलाफ बनाना होता तब तक बना चुके होते। महत्वपूर्ण बात क्या है, बात कानून की इस समय नहीं है, कानून जो फैसला देगा देगा, लेकिन पूरे समाज को यह देखना चाहिए कि न्यायालय ने क्या कहा कि हमारे लिए टाइटल्स है, टाइटल सूट का है, यानी कि जमीन का टुकड़ा है। हमारे लिए क्या है? हमारे लिए भगवान श्री राम का जन्म स्थान है, जिसके बारे में तरह तरह की तरह तरह की बातें कही गई। <clears throat> दस हजार कमरों का महल था, कौन से कमरे में जन्म हुआ था, बर्थ का सर्टिफिकेट लेके आओ, कैसे कह सकते हो, तुलसीदास ने लिखा, कौन से ग्रंथ में लिखा, अभी तक कह रहे हैं, जबकि खुदाई में वहां पे नीचे मंदिर के अवशेष मिल चुके हैं। कितना अपमान किया गया, कितना अपमान किया गया। इन सारे अपमानों को सहने के बावजूद आपके लिए जो व्यक्ति इस देश में जमीन का एक टुकड़ा नहीं छोड़ सकता, पूरे इतने बड़े समाज के लिए और समाज के आराध्य के लिए, वो गंगा जमुनी संस्कृति की बात करते हैं, कुछ अपेक्षा रखते हैं हमसे क्या?
अरे कहना चाहिए था कि ये तो आपका है, यह तो भगवान श्री राम का जन्म स्थान है, आपके लिए है ये, तब होती ना बात तो।
जी साठ सेकंड जी ठीक है, साठ सेकंड।